में सिल्वर का एनालिसिस करेंगे कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में सिल्वर में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। लाइव मार्केट में इकहत्तर हज़ार के आसपास ट्रेड हो रहा है। काफ़ी दिन से देखोगे तो ना सिल्वर अप साइड जा रहा है, ना ये नीचे साइड आ रहा है। तो काफ़ी लोगों की बाई की भी पोजीशन फंसी होगी, किसी की सेल की भी पोजीशन फंसी होगी। कोई यहाँ पे फ्रेश बाई करना चाह रहे होंगे, कोई यहाँ पे फ्रेश सेल करना चाह रहे होंगे। कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर बताने की कोशिश करूँगा। रही बात कम से कम दो से लेकर तीन हफ्ते तक और तीन एक से लेकर दो महीने तक क्या टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर टेक्निकल बेस के ऊपर बताने की कोशिश करूंगा। रही बात फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो telegram channel जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बिल्कुल one of the best analysis वहाँ पे मैं प्रोवाइड कराता हूँ, साथ साथ होल्डिंग का भी एनालिसिस मैं प्रोवाइड कराता हूँ। अभी लाइव मार्केट में इकहत्तर हज़ार के आसपास हम राउंड फिगर बोल सकते हैं। अलग अलग लगभग दो सौ पॉइंट की बाइंग देखने को मिला। काफ़ी दिन से देखोगे तो यहाँ पे गिरावट ही नजर आ रहा है। आ, इस साल के जो हाईएस्ट टॉप है वहाँ से परसेंटेज वाइज मैं कैलकुलेट करूँगा तो ऑलमोस्ट ये दस परसेंट डाउन में ट्रेड कर रहा है। अभी यहाँ पे देखोगे तो काफ़ी अच्छा सपोर्ट निकल के आ रहा है। इस लेवल के आसपास पिछले बार भी ट्रेड किया था और उसके नीचे अभी ट्रेड हो रहा है। तो यहाँ से ओवरऑल जो सपोर्ट था इकहत्तर हज़ार का वो उसके नीचे ट्रेड हो रहा है। तो काफ़ी लोगों को मैंने यहाँ पे बोला था कि इकहत्तर हज़ार के नीचे सस्टेन करता है तो बिल्कुल सेल की पोजीशन बना सकते हो। हाँ, लेकिन ध्यान में रखना आपके पास सेल की पोजीशन बने हो तो बिल्कुल प्रॉपर स्टॉप लॉस भी लगा दीजिए। बहत्तर हज़ार का स्टॉप लॉस रहेगा, ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं है। लेकिन जिस दिन ये बहत्तर हज़ार के ऊपर ट्रेड करने लगेगा तो आपको सेल की पोजीशन एग्जिट करना है, तब तक आप सेल के पोजीशन के ऊपर कंटिन्यू बने रह सकते हो। अभी यहाँ पे काफ़ी लोगों को यहाँ पे इस टॉप से किसी ने इस टॉप से किसी ने इस टॉप से किसी ने यहाँ पे सेल की पोजीशन बनाई होगी और वो कंटिन्यू अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, तो बिल्कुल होल्ड करिए विद द स्टॉप लॉस आप बहत्तर हज़ार। जिस दिन ये बहत्तर हज़ार के ऊपर ट्रेड करने लगेगा तो आपको सेल की पोजीशन स्क्वायर अप कर दे रहा है। अभी यहाँ पे आ, बात करेंगे सिल्वर में बाइंग देखने को क्यों नहीं मिल रहा है। इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह होना चाहिए इक्विटी मार्केट। इक्विटी मार्केट में यहाँ पे बुल मार्केट चल रहा है, साथ में साथ इंडियन मार्केट के साथ साथ यूएस मार्केट में भी बुल रन चल रहा है। अभी आज भी देखोगे तो US market all time high पे ट्रेड कर रहा है और नैस्डैक और डाउ जोन्स में एक बहुत ज़बरदस्त बाइंग और बहुत ज़बरदस्त ब्रेकआउट भी नजर आ रहा है। उसकी वजह से क्या होता है, नाइन्टी परसेंट लोग क्या होते हैं, शिफ्ट हो जाते हैं कहाँ पे, इक्विटी मार्केट में। जब इक्विटी मार्केट में वॉल्यूम अच्छे मिलते हैं तो वहाँ पे कमोडिटी मार्केट की तरफ कोई ध्यान देता नहीं है। जितने भी कमोडिटी देखोगे तो बिल्कुल वॉल्यूम कम हो चुका है और ये जो वॉल्यूम बढ़ेगा मेरे हिसाब से बहत्तर हज़ार के ऊपर ही बढ़ेगा। तो अभी जिसकी सेल की पोजीशन है बिल्कुल कंटिन्यू होल्ड करिए with the target of sixty eight, sixty eight तक आपको डाउन साइड जाते हुए देखने को मिलेगा। लेकिन ध्यान में रखना प्रॉपर स्टॉप लॉस जरूर लगाना। मैंने ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड लीजिए, सेल की पोजीशन है उसके लिए बहत्तर हज़ार का स्टॉप लॉस रहेगा, बिल्कुल छोटा सा स्टॉप लॉस रहेगा हज़ार पॉइंट का। लेकिन ध्यान में रखिए बहत्तर हज़ार के ऊपर सस्टेन करता है तो बिल्कुल आप बाई की भी पोजीशन बना सकते हो, क्योंकि सिक्सटी एट से देखोगे तो सत्तर हज़ार के आसपास, सेवेंटी एट से देखोगे तो ऑलमोस्ट ये सत्तर हज़ार के आसपास पहुंच चुका है। बात करूंगा तो यहाँ पे भी बहुत बड़ा सपोर्ट निकल के आ रहा है। लास्ट वाले काफ़ी वीडियो में मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कि जिसके पास बाइंग पोजीशन है बिल्कुल उसको होल्ड करना चाहिए, उसको लॉस बुक करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट नया लो लगता है सिक्सटी एट के आसपास, सिक्सटी एट से लेकर सिक्सटी नाइन के रेंज में एक नया लो लगता है तो बिल्कुल एक पोजीशन ऐड भी कर सकते हो और फ्रेश बाई की भी पोजीशन बना सकते हो। अभी काफ़ी दिन से सिल्वर में जो ईटीएफ में ट्रेड कर रहे होंगे, काफ़ी लोग ईटीएफ में भी ट्रेडिंग करते हैं, उनकी भी पोजीशन फंसी है।
जो डॉलर में ट्रेड करते हैं उनकी भी पोजीशन फंसी है, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है। तो ऐसे सिनेरियो में क्या करना चाहिए? तो ऐसे सिनेरियो में क्या करना चाहिए, बिल्कुल एक साइड में जब ट्रेड हो रहा है तो मेरे हिसाब से पोजीशन एग्जिट करना चाहिए और जब ये ब्रेकआउट देगा तब पोजीशन बाय कर लीजिए। क्योंकि क्या होता है, जब आप बाइंग सेलिंग करते हो और पोजीशन में और आप प्रॉफिट आपके हिसाब से नहीं, मार्केट आपके हिसाब से नहीं चलता तो आप एकदम परेशान हो जाते हो। तो मार्केट के अंदर क्या होता है, साइडवे ट्रेंड ज़्यादातर होता है। एक तो बुल रन और बियर रन काफ़ी कम समय के लिए होता है, लेकिन 90 परसेंट देखोगे तो मार्केट साइडवे ट्रेड ही करता है। अभी आप खुद देख लीजिए, दो साल का पूरा डाटा देखोगे आपको पता चलेगा 2021 से लेके दो हज़ार इक्कीस से लेके 2000 अभी तेईस खत्म हो गया, पूरा आपको पता चलेगा कि 66 से लेके यहाँ पे देख लीजिए 66 नीचे वाला रेंज और 78 अपसाइड का रेंज, पूरा का पूरा दस हज़ार पॉइंट के बीच में लास्ट के तीन साल तक ट्रेड कर रहा है। तो मैंने ऑलरेडी बता रहा हूँ कि लंबे समय में देखोगे तो सिल्वर एकदम साइडवे। मेरे हिसाब से जब अच्छा खासा बुल रन इसके अंदर जब आएगा, जब ये 78 के ऊपर ट्रेड करेगा, क्योंकि बहुत लंबा समय का ये बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। जिस दिन भी ये ब्रेकआउट देगा तो मैं बता रहा हूँ आने वाले दिनों में कम से कम दस हज़ार पॉइंट की रैली आपको सिल्वर में देखने को मिलेगा, लेकिन 78 का रेंज के बाद। तो अभी तब तक आप छोटे-छोटे प्रॉफिट बुकिंग करते जाइए। सिक्सटी एट से लेकर सिक्सटी नाइन के रेंज में दोबारा मिलता है तो बिल्कुल बाई की पोजीशन आप अगेन ऐड कर सकते हो। और अभी फ्रेश बाई करना चाहते हो तो 72 के ऊपर आप बाई की पोजीशन अगेन बना सकते हो। अभी जिस तरीके से साइड में ट्रेंड है तो ज़्यादा टारगेट नहीं मिलेगा, दो तीन हज़ार पॉइंट का आपको ट्रेड मिलता है तो बिल्कुल आपको किसी भी साइड में आप बाई सेल कर सकते हो। क्यों? क्योंकि साइडवे मार्केट में आप एवरेज स्ट्रेटेजी यूज करोगे, हर हर एक एक हज़ार पॉइंट पे भी आप एवरेज करते जाते हो। मान के चलो इस लेवल पे आपकी बाई की पोजीशन है और अगेन ये हज़ार पॉइंट गिरता है, अगेन ऐड कर लीजिए, अगेन हज़ार पॉइंट गिरता है, अगेन ऐड कर लीजिए। सिम सेल सेल की भी पोजीशन है तो अगेन हज़ार पॉइंट ऊपर जाता है तो अगेन सेल कर लीजिए, फिर अगेन आपके आप हज़ार पॉइंट का प्रॉफिट आता है तो बुक कर लीजिए। ऐसे हज़ार हज़ार पॉइंट पे भी आप ट्रेड करते हो तभी भी आप सिल्वर से प्रॉफिट अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हो। अभी खुद सोचिए कि पूरे तीन साल से वो सिर्फ दस हज़ार पॉइंट में ट्रेड कर रहा है, तो इसकी इसके बीच में वो कितनी बार वो आपको हज़ार हज़ार पॉइंट ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो गया होगा, आप खुद सोचिए। In an average per day वो हज़ार पॉइंट की मूवमेंट तो आपको अप डाउन में देता ही देता है। अभी ये पाँच छः दिन से नहीं दे रहा वो अलग चीज़ है, लेकिन वो प्रॉफिट आपको मिलता ही मिलता है। मतलब मेरा बोलने का मतलब है आप सेल साइड पे भी बैठते तीन साल से तभी भी आपको प्रॉफिट मिलता, और बाई साइड में भी बैठते तभी भी आपको प्रॉफिट मिलता। तो इस तरीके से आप साइड में ट्रेड करना सीख लीजिए सिल्वर में। आप बड़े टारगेट के चक्कर में रहोगे तो आपको सिल्वर प्रॉफिट नहीं देगा, क्योंकि मैक्सिमम 10 से लेकर पंद्रह हज़ार पॉइंट के बीच में पूरा दो दो साल से लेकर तीन तीन साल तक भी ट्रेड करता रहता है। तो इस तरीके का आपको जरूर फ़ायदा उठाना चाहिए। बिल्कुल मैं सिंपल तरीके से आपको स्ट्रैटेजी समझाने की कोशिश किया कि आपको किस तरीके का ट्रेड लेना चाहिए। तो कभी भी घबराना नहीं है, आपके बाई की भी पोजीशन फंसी है तभी भी मत घबराइए, सेल की भी पोजीशन फंसी है तभी भी मत घबराइए, आपका लेवल जरूर आएगा। आपके पास क्या अवेलेबल है, आपके पास एवरेज करने के पास आपके पास कैपेसिटी बची है, आप हेवी क्वांटिटी के साथ ट्रेड नहीं ले रहे हो तो हमेशा सिल्वर आपको दोनों साइड प्रॉफिट देता है। तो कंप्लीट जानकारी मैंने इस वीडियो के अंदर बताने की कोशिश किया। अभी बात करेंगे यहाँ पे डॉलर इंडेक्स में। तो डॉलर इंडेक्स में देखोगे तो बिल्कुल यहाँ पे भी बिल्कुल सेम सिनेरियो अप्लीकेबल होता है। काफ़ी दिन से दो साल से आपका ट्रेड देखोगे तो आपको इस रेंज के अंदर ही ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है।
अभी यहाँ पे जो ट्रेड देखने को मिल रहा है वो बिल्कुल यहाँ पे साइडवे ट्रेंड है, लगभग लगभग अभी ट्वेंटी टू के आसपास ट्रेड हो रहा है। तो आने वाले दिनों में अगेन यहाँ से एक बाई साइड के आप रेफर कर सकते हो। Twenty two point five zero के ऊपर ये सस्टेन करता है तो बिल्कुल बाई की पोजीशन बनाइए और आने वाले दिनों में शॉर्ट टर्म में ट्वेंटी फोर का टारगेट मिलेगा। अभी यहाँ पे भी सेम चार्ट आपको दिखेगा, अप साइड का जो ट्वेंटी सिक्स के आसपास है और डाउन साइड के ट्वेंटी टू के आसपास है। पूरे दो साल का तीन साल का चार्ट देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि बिल्कुल इस रेंज में ही ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। यहाँ से आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से मैं बोलना चाहूँगा कि आप इस रेंज को पकड़िए, छब्बीस डॉलर के आसपास जाता है तो बिल्कुल sell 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 position apply कर लीजिए और बाईस के नीचे जाने लगता है तो बाई की भी पोजीशन आप प्रेफर कर सकते हो। तो एवरेज स्ट्रेटजी आप ऑक्टाफिक्स के थ्रू कर सकते हो। डॉलर में ट्रेड करना है तो one of the best platform है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या आप telegram channel ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। तो बिल्कुल यहाँ पे भी अभी बाई की पोजीशन आपको प्रेफर करना चाहिए twenty two point five zero. अभी आपके पास सेल की पोजीशन है तो बिल्कुल twenty two point five zero का स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। इस लेवल पे फ्रेश की सलाह बिल्कुल नहीं रहेगा। Buy on dip strategy use कर लीजिए, मैक्सिमम ट्वेंटी डॉलर तक गिरावट देखने को मिलेगी, इससे ज़्यादा सिल्वर में गिरावट देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे आने वाले दिनों में ट्वेंटी फोर डॉलर तक आपको जाते हुए मिलेगा। छब्बीस डॉलर का ब्रेकआउट देख, देखने को मिलता है तो कम से कम चार डॉलर का अपसाइड मतलब थर्टी डॉलर तक आपको सिल्वर जाते हुए देखने को मिलेगा। तो कंप्लीट जानकारी मैंने इस वीडियो के अंदर बताने की कोशिश किया। फर्स्ट टाइम विजिट करिए, कोशिश करिए चैनल को सब्सक्राइब करने की। डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो telegram channel जरूर ज्वाइन करें। आ, मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।